Jaipur के होटल जय पैलेस में MSME प्रमोशन काउंसिल प्रदेश कार्यालय में राज्य राज्य स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि MSME प्रमोशन काउंसिल के राष्ट्रीय संयोजक डॉक्टर अरुण कुमार चौधरी मौजूद रहे। उन्होंने आमंत्रित अतिथियों को संबोधित करते हुए कहा कि हमें आर्थिक विकास के साथ ही अपने व्यक्तित्व विकास पर भी ध्यान देना आवश्यक है, ताकि हम एक दूसरे की मदद करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। वहीं काउंसिलिंग के प्रदेश अध्यक्ष मुकेश लोधी ने बताया कि इस कार्यक्रम में नई सदी के बदलते भारत की बदलती हुई झलक प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों से पधारे हुए कार्यकर्ताओं में खासतौर पर देखी।
काउंसिल एक गैर सरकारी संगठन है, एनजीओ है, जो सरकार की जनता की भलाई की योजनाओं को जनता तक पहुंचाने का काम करती है। आज का जो आयोजन है ये एक राज्य स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन जो प्रशिक्षण व आपसी विचार विमर्श के लिए था। इसमें कुछ सोशल वेलफेयर के काम जो संस्था के MSME प्रमोशन काउंसिल के वॉलंटियर्स हैं उनके द्वारा किया जाना है, उस संदर्भ में था। कुछ Rajasthan में युवा लड़के लड़कियों को कुछ सामग्री बांटना, उनको अवेयर करना, जानकारी देना, इसका हिस्सा था आज का कार्यक्रम।
लगभग सभी वर्ग के होंगे, ऐसा नहीं कि एक ही वर्ग होगा। अगर एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन एजुकेशन जितने भी हैं, जैसे कहीं टैलेंटेड बंदे हैं लेकिन उनको कहीं जॉब नहीं मिल पाता। MSME का सबसे मेन यही है कि भारत सरकार से कई सारी योजनाएँ आती है लेकिन वो योजनाएँ वहाँ तक पहुँच नहीं पाती, तो टैलेंट छूट जाता है। अभी अगर मैं ही बताऊँ, जैसे मैं साइबर सेल में काफ़ी मैंने वर्क किया है। अब साइबर में अगर बात करें अभी तो काफ़ी कम एक्सपर्ट हैं। हमारे Rajasthan की बात करें तो इतना पिछड़ा हुआ है कि आपको एक दो ही एक्सपर्ट मिल पाएंगे, तभी डेली इतने केसेज आते हैं लेकिन वो सोल्व नहीं हो पाते। तो हम हमारे माध्यम से भी पूरी कोशिश ये करेंगे कि जितने ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाए, अवेयरनेस मतलब वो की जाए, उसकी जितना संभव हो सके उतना हम जागरूकता पैदा करें।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.